हलो दोस्तो दोस्तो इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि जो आप पर्चेज एंट्री करते हैं या सेल एंट्री करते हैं दोनों के लिए तो यहां पर एक ऑप्शन आपको दिखा जिए हैं डिसकाउंट वन लेकिन बहुत सारे ऐसे पर्चेज भी लाते हैं आपके पास यह अगर और डिसकाउंट बहुत करना है तो दोस्तो बने हैं मेरी स्वीडियो में और जानेंगे कैसे आपको inward करना है और अगर आप नए हैं तो जो है कैसे कर सकते रहें software buy करना है या customizations करना नहीं तो दिएकर नमर पर मारे contact कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों start करते हैं दोस्तों देखिए अभी यहां पर discount 1 आ रहा है हमें अगर discount 2 करना है तो कैसे करना है हमें सबसे पहले आना होगा master के menu में जो आप देख पा रहे हैं screen पर master के menu पर click करने के बाद आपको आना है mark setup जो सबसे last में और उसके बाद आपको आना है control room जो सबसे पहला option इस पर click करना है और फिर सबसे पहले वाले option पर ही आपको enter करना है या click करना है जो आप यहां पर देख पा रहे है search in all इस पर आपको enter करना है या click करना है और यहां पर आपको टाइप करना है double discount spelling आपको बिल्कुल correct लिखनी है जैसे यहां पर बने लिखा है उसके बाद इसको enter एंटर करके accept करें अब accept करने के बाद आप देखें यहां पर कहीं पर हमें option मिलेगा double discount का और यह देखें जैस हमें क्या करना हमें sale में चाहिए और पर्चेज में चाहिए और अगर हमें sale और purchase में चाहिए तो देखोँ यहां पर लिखा भी है Y अगर आप करते हैं तो Y- refugees दोनों पर double discount आएगा और अगर अगर आप यहां पे p करते हैं सिर्फ और पर चैज में आएगा methodology है और अगर तो यह देखिए, यहाँ पर discount 1 और discount 2 भी हमें जो हैं पर मिल गया और हम चाहें तो इसका नाम भी change कर सकते हैं. आप देखें, बहुत से बिल ऐसे होता है जहाँ पर scheme लिखा होता है, पर बहुत से बिल ऐसे भी जहाँ डबल discount यह discount 2 लिखा होता है. तो यह कैसे करना है, सेम हमें जाना है master, और master के बाद हमें आना है, यहाँ पर mark setup, enter, control room पर, search in all पर ही दुबारा से आप type करेंगे double discount, उसके बाद enter, enter करके इसको accept करेंगे, accept करने के बाद देखें, यह जो आप नाम यहाँ पर देख पा रहे हैं, यह नाम आप अपने according डाल सक करते हैं, जैसे कि माली जी किसी आपके customer या फिर आपको ही यहाँ पर scheme आना चाहिए, तो मैंने यहाँ पर scheme कर दिया, यहाँ पर ने सिर्फ 4 ही character है, चार character के अंदर ही आप जो लिखना चाहिए, लिख सकते हैं, उसके बाद आपको escape, escape करके इसे yes करना है, अब हम check करते हैं, discount 1, और यहाँ पर क्या दिखाए, ज़रा मुझे scheme, तो यह discount 2 ही होता है, आप इसको जैसे treat करना चाहिए, वैसे treat कर सकते हैं, अब ऐसे ही जो है, sale के अंदर भी आपका इसी तरीके से आएगा, देखो यहाँ पर आ रहा है हमारे scheme, तो अगर मैं इसमें wholesale करूँआ, तो wholesale में म नहीं है, तो आपका bill जो है miss match हो रहा होगा, या फिर जो purchase का bill है, उसमें amount आपका ठीक नहीं दिखाए दे रहा होगा, तो यह enable करके आपका amount भी correct आएगा, amount भी match होगा, bill का amount भी match होगा, सारी चीज़े आपकी match हो जाएगी, तो दोस्तों, आपने यह सीखा कि कैसे आपको double discount enable करना है, scheme enable करना है, उसके नाम अगरे कैसे change करना है, वो भी आपको पता लगिया, अगर फिर भी कोई question है आपका इससे related, तो मुझे comment के तुरू बता सकते हैं, बगी video अच्छे लगी, video को like करें, channel को subscribe करें, ताकि इस तरह की और भी informative videos आपको मिलती रहे, if you buy करना है, या